हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम चर्चा कर रहे हैं IDFC First Bank के बारे में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि IDFC First Bank के शेयर्स के अंदर आज मजबूती देखने के लिए मिली और 4.28% की जो है तेजी आज IDFC First Bank के शेयर के अंदर देखने के लिए मिली। और इंट्राडे जो है शेयर forty two rupees and eighty five पैसे के हाई जो है टच करके आया और अपने 52 वीक हाई से अब केवल ये चार रुपये दूर रह गया है। तो करीबन चार से पाँच रुपये की दूरी अब अगर इसकी बात करें तो 52 वीक हाई से मात्र जो है रह गई है। ऐसा क्या हुआ कि आज ये एकाएक दो बजे के बाद शेयर प्राइस के अंदर इतना तगड़ा राइज देखने के लिए मिला? तो देखिएगा, ये सूचनाएँ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो IDFC First Bank ने बीएसई और एनएसई को सूचित किया, उनको इन्फॉर्म किया कि उनके जो डिपॉजिट्स हैं और जो उनके एडवांसेस हैं उनका क्या स्टेटस है, यानी कि इस क्वार्टर के दौरान उन्होंने किस तरीके से डिपॉजिट्स और एडवांसेस को मैनेज किया या किस तरीके से उनकी परफॉर्मेंस रही। तो इस परफॉर्मेंस को देख के बाजार के अंदर खुशियाँ आ गई इस शेयर के प्रति और इस शेयर्स को हाथों हाथ लिया गया, जिसकी वजह से शेयर प्राइस के अंदर विद वॉल्यूम एक अच्छी तेजी देखने के लिए मिली। अगर कस्टमर्स के डिपॉजिट की बात करें तो ये जो बैंक है इसका जो फोकस है वो ये है कि ये अपने डिपॉजिट्स को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाए। रीज़न ये है क्योंकि IDFC First Bank का कैपिटल फर्स्ट के साथ जब मर्जर हुआ तो ये बात सामने आई कि जो कैपिटल फर्स्ट बोरोइंग्स करके यानी कि उधार पैसे लेके आगे उधार देता था, और बैंक में शामिल होने से एक फ़ायदा हो गया कि बैंक जो है कस्टमर से डिपॉजिट ले सकते हैं और चीप रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर उनको पैसा मिल सकता है। अब वी वैद्यनाथन जी ने मर्जर के बाद एक स्ट्रेटेजी जो है फॉलो की और उस स्ट्रेटेजी के तहत उन्होंने एक लाख रुपए से ज़्यादा के डिपॉजिट्स के ऊपर सात परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट देना जो है तय किया और सभी सेविंग बैंक अकाउंट्स के होल्डर्स को ये सुविधा दी गई। तो यहाँ पर अगर आप एक लाख एक रुपये भी अगर जमा करेंगे तो पूरे अमाउंट पर आपको seven percent rate of interest जो है मिलेगा। तो इसकी वजह से बहुत सारे जो कस्टमर्स हैं वो इनकी तरफ आकर्षित हुए। दूसरा, इन्होंने ज़बरदस्त जो है एड कैंपेन किया, उसमें चाहे हर्षा भोगले की बात करें या अमिताभ बच्चन की बात करें या बिग बॉस की बात करें या और बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स जहाँ पर इन्होंने एग्रेसिवली जो है एडवर्टीजमेंट किए। दूसरा, इसके अलावा इन्होंने ज़बरदस्त ब्रांच एक्सपेंशन किए। तो डिपॉजिट्स को कैटर करने के लिए इनकी जो स्ट्रेटेजी है वो ये है कि अभी हाल फिलहाल में सात परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट हम देते हैं, जिससे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा अकाउंट ओपन कर सकें। फिर बाद में जब स्थिति अनुकूल होंगी तो रेट ऑफ इंटरेस्ट घटाया भी जा सकता है। तो अभी ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये हाईएस्ट है अगर मार्केट के अंदर अगर हम बात करें तो एक दो प्लेयर्स और हैं जो इसी के आसपास के जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है डिपॉजिट्स पर देते हैं।
तो यहाँ पर मैं स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं फुल फ्लेज बैंक की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो भी डिपॉजिट्स हैं उनके बढ़ने से बैंक जो है ज़्यादा से ज़्यादा पैसा उधार दे सकता है और उसका जो डिफरेंस होता है वो नेट इंटरेस्ट मार्जिन होता है। हालांकि सात परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट देने की वजह से इसकी प्रॉफिटेबिलिटी ज़रूर से ज़रूर इम्पैक्ट होती है, क्योंकि अगर सात परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट आप डिपॉजिट्स पे देंगे तो आपके प्रॉफिट मार्जिन्स बेशक से कम हो जाएंगे। लेकिन आप देखिएगा, आप अपने बैंक को ग्रो करना चाहते हैं तो ब्रांच एक्सपेंशन के साथ साथ एडवर्टीजमेंट और जिस तरीके से कस्टमर्स के डिपॉजिट्स को एक प्रोडक्ट के माध्यम से आप सेल कर रहे हैं, तो ये जो सेविंग बैंक का जो प्रोडक्ट है, बैंक काफ़ी एग्रेसिवली जो है इसको प्रमोट कर रहा है और उसकी बदौलत देखिएगा यहाँ पे डिपॉजिट्स में क्या ग्रोथ मिली है। ईयर ऑन ईयर एक साल के दौरान अगर हम बात करें तो ये ग्रोथ 41% रही है कस्टमर्स के डिपॉजिट्स पे, जो कि बैलेंस शीट को काफ़ी स्ट्रेंथ देती है इस रूप में कि जो बोरोइंग्स है जो हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर उनको मिलती थी वो रिड्यूस हो जाती हैं और बैंक अपने डिपॉजिट्स को एडवांस देने के लिए यूज़ कर सकता है। और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी बात करें तो 11% की ग्रोथ, जिस तरीके से कैपिटल फर्स्ट के अंदर ये प्रॉफिट्स के अंदर 10% की ग्रोथ करते थे क्वार्टर ऑन क्वार्टर, उसी तरीके से यहाँ पर अभी डिपॉजिट्स के अंदर, मैं अभी ये नहीं कह रहा कि प्रॉफिट्स के अंदर ये ग्रोथ है, तो ये जो कस्टमर्स के डिपॉजिट्स हैं ये 11% क्यू ऑन क्यू बेसिस पर बढ़े हैं और वर्तमान में जो है seven seven two eight nine crore के कस्टमर्स डिपॉजिट इनके पास हैं। और इसके बाद देखिएगा यहाँ पर इनका जो फोकस है वो बैंक एफडी पर भी था, लेकिन बैंक एफडी क्योंकि सेविंग बैंक से भी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट देती है तो बैंक एफडी जो है कोई कराएगा नहीं इनके पास। तो जो होलसेल डिपॉजिट्स हैं अगर हम उसकी बात करें तो वो जो फिगर है वो 18854 है, जो पिछले सितंबर के मुकाबले में, सितंबर 20 के मुकाबले में 5% घट गई है। तो रीज़न सिंपल सा है, जब सेविंग बैंक पे अगर 1 लाख से ऊपर 7% इंटरेस्ट मिलेगा तो कोई भी व्यक्ति क्यों, अ, जो है एफडी के अंदर 6% या 5.5% या 5% इंटरेस्ट लेगा। तो इस वजह से देखिएगा जो होलसेल डिपॉजिट्स हैं वो कम हो गए हैं इनके। तो बैंक अपनी स्ट्रेटेजी के हिसाब से जो कासा डिपॉजिट यानी कि करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट, और देखिएगा करंट अकाउंट पे इंटरेस्ट देना ही नहीं पड़ता, तो यहाँ पर देखिएगा ये जो कासा डिपॉजिट्स है उसके अंदर जो ग्रोथ आई है वो कितनी आई है, तो क्यू ऑन क्यू के अंदर देखिएगा कासा जो डिपॉजिट ग्रोथ है वो 18% है, तो जो कि कस्टमर के जो डिपॉजिट्स हैं 11% उसके भी सामने जो है काफ़ी बेहतर जो है लग रही है। तो मार्केट को ये चीज़ काफ़ी पसंद आई, जिसकी वजह से शेयर प्राइस के ऊपर एक पॉजिटिव रिएक्शन जो है आपको देखने के लिए मिला। देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ ही जो ग्राहक होते हैं उनका पैसा बैंक पे रहता है, अगर वो ग्राहक वापस चले जाते हैं तो बैंक जो है संकट में आ जाता है। तो देखिएगा अब ऐसा नहीं है कि जो टॉप 20 डिपॉजिट्स यानी कि जो 20 प्रमुख ग्राहक हैं वो जो है पहले तेईस परसेंट पूरे डिपॉजिट्स रखते थे, यानी कि केवल आप बीस लोगों पर निर्भर करते थे आप, तो वो अब रेशो घटकर नाइन पॉइंट सेवन परसेंट होगी, जो कि बैंक के लिए बेहतर है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से पैसा आपने उधार लिया है तो वो लोग इकट्ठे होकर आपको परेशान नहीं कर सकते। अगर ये बीस लोग अगर अपने डिपॉजिट्स बाहर निकाल लेते तो देखिएगा बैंक जो है परेशानी में आ सकता था। तो जो बड़े डिपॉजिटर्स हैं उनके अलावा अब जो नंबर्स हैं वो ट्वेंटी थ्री परसेंट जो थे पहले कंट्रीब्यूटर्स, वो अब केवल नाइन पॉइंट सेवन परसेंट हो गए, जो कि बैंक को एक डाइवर्सिफिकेशन और जो बैंक है उसके रिस्क को जो है रिड्यूस कर रहा है। तो ये थी, थी कस्टमर्स के डिपॉजिट्स की बात। अब यहाँ पर कस्टमर्स के जो डिपॉजिट्स हैं, कासा की रेशो कितनी है, यानी कि जो कासा रेशो है वो कितनी है, यानी कि जो आपकी लाइबिलिटीज़ हैं वो जो भी आपने बोरोइंग्स और जो बाकी डिपॉजिट्स हैं उनके मुकाबले में क्या है कासा। तो कासा रेशो जितनी अच्छी होगी इसका मतलब है कि आपके पास चीप लोन उतने ज़्यादा होंगे, सस्ते लोन जितने ज़्यादा होंगे उतने आपके मार्जिन पर इम्पैक्ट पड़ेगा। तो देखिएगा क्यू थ्री के अंदर ये जो रेशोज है ये forty four point six percent हो गई, यानी कि जो कासा रेशो पिछले साल जो है ट्वेंटी पॉइंट नाइन परसेंट थी उसके मुकाबले में फोर्टी फोर पॉइंट सिक्स और पिछले क्वार्टर में जो थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव थी उसके मुकाबले में भी काफ़ी जो है बेहतर हो गई है। तो अब यहाँ देखिएगा ये जो कासा जो रेशो है ये काफ़ी बेहतर है और ये एवरेज कासा रेशो है। और अगर आप क्लोजिंग की बात करेंगे खाली दिसंबर की तो वो 48.4 है। तो ये काफ़ी बेहतरीन जो है कासा रेशो है और ये एग्रेसिवली जो है सेविंग बैंक पे जो सात परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट जो मिल रहा है उसकी वजह से ये जो है आप सब कुछ देख पा रहे हैं। उसके बाद देखिएगा ओवरऑल फंडेड असेट्स, यानी कि जो पैसा इन्होंने उधार के रूप में दिया हुआ है तो वो जो है ज़्यादा ग्रो नहीं किया है। और, और ये मेन रीज़न इसका इसलिए भी है कि बहुत सारी जो लोन बुक है इनकी मोरेटोरियम के अंदर है, तो यहाँ पर अभी भी जो है कोविड की वजह से सिचुएशन इंप्रूव नहीं हुई है। तो बैंक एग्रेसिवली लोन देने के बजाय जो है केवल और केवल इस बात पर जो है फोकस कर रहा है कि पहले अपनी जो लाइबिलिटीज़ फ्रेंचाइज है उसको जो है इम्प्रूव किया जाए और असेट्स फ्रेंचाइज यानी कि जो उन्होंने लोन देने हैं उसके लिए अभी वो वेट एंड वॉच कर रहे हैं। तो इसीलिए आप देखिएगा कि यहाँ पर जो ग्रोथ है आपको केवल और केवल तीन परसेंट है, यानी कि क्यू वन क्यू जो ग्रोथ है वो आपको केवल तीन परसेंट की, यानी कि जो आपने लोन बांटे हैं उसमें जो ग्रोथ है आपकी केवल तीन परसेंट है। लेकिन अगर वहीं आप रिटेल लोन की बात करेंगे तो वहाँ पर ग्यारह परसेंट की जो है ग्रोथ देखने के लिए मिली है। इन सभी पैरामीटर्स के साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पर बैंक का जो पूरा फोकस था वो डिपॉजिट्स के ऊपर था और जो लोन्स उन्होंने बांटे हैं वहाँ पर क्यू एन क्यू जो है थ्री परसेंट है। और जिस प्रकार से वी वैद्यनाथन जी कहते हैं कि मेरे को ये रिटेल बैंक जो है बनाना है और होलसेल बैंकिंग के अंदर यानी कि जो होलसेल लोन्स हैं या एसएमई जो लेंडिंग्स हैं या इसके अलावा एमएसएमई जो लेंडिंग्स हैं उसको ये रिड्यूस करना चाह रहे हैं। तो इसी कड़ी के अंदर देखिएगा इन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर के जो लोन्स हैं वहाँ पर बिल्कुल ही हाथ जो है खींच लिया है, क्योंकि I D F C limited जो है जिससे IDFC First Bank बना था पहले, वहाँ से इनको बहुत बड़ा जो है होलसेल बैंकिंग के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर लोन जो है मिले थे। और अब ये जो बैंक की मैनेजमेंट है इंफ्रास्ट्रक्चर लोन्स को जो है बिल्कुल ना के बराबर करने पर जो है तुली हुई है, क्योंकि उनकी जो पॉलिसी है वो इसी तरीके से है। तो जो बैंक की पॉलिसीज़ है उसके अकॉर्डिंगली ही ये काम कर रहे हैं। और रिटेल जो फंडेड असेट्स हैं वहाँ पर क्यू ऑन क्यू जो ग्रोथ है वो आपको 11.3% देखने के लिए मिली। तो ये तो थी बात आपको एडवांसेस की और डिपॉजिट्स की। अब जो शेयर प्राइस है इस पर क्या राय है, तो देखिएगा ये जो फोर्टी टू रुपीज़ की जो लेवल है ये रेजिस्टेंस का जो है लेवल था जहाँ पर आज जो ऊपर से सेलिंग हुई। उसके अलावा देखिएगा फिफ्टी टू वीक हाई के ऊपर एक रेजिस्टेंस जो है नॉर्मली मिलता है। तो अब देखते हैं कि वेट एंड वॉच करते हैं कि किस तरीके से जो है ये शेयर आगे चल के रिएक्ट करता है। और मैंने पीछे भी जो है वीडियो एक शेयर की थी, तो मैंने आपके साथ ये बात भी की थी कि मुझे लगता है कि इस साल के एंड तक पचास से साठ रुपये के बीच के जो है प्राइस शेयर्स के अंदर आ सकते हैं। लेकिन कोविड के रिस्क किस तरीके से जो है रहते हैं, उनको अब किस तरीके से कंपनी असेस करती है, किस तरीके से मैनेज करती है, तो वो क्वार्टरली रिजल्ट्स के अंदर जो मोरेटोरियम लोन बुक है या उससे संबंधित जो प्रोविजंस है उसको देखने के बाद ही ज़्यादा स्थिति स्पष्ट हो पाएगी। तो मैं यहाँ पर अपनी चर्चा यहीं पे समाप्त करता हूँ और जो भी बात मैंने आपके साथ की वो टू द पॉइंट आपके साथ IDFC First Bank के बारे में की। आपको ये वीडियो कैसी लगी जरूर से जरूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.